नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RAHUL यादव और आप सभी का स्वागत है INVEST right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को परिवार सहित छोटी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग किसी पर्टिकुलर mutual fund के बारे में तो बात नहीं करने वाले हैं, ना मैंने कुछ कमेंट्स यहाँ पिक किए हैं। देखिए, आज की वीडियो में थोड़ा सा डिस्कशन मैं आप लोगों के साथ ये करना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है तो इस दीपावली कैसे आप इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। देखिए, जब भी त्यौहार आते हैं ना, उनको अच्छे से मनाने के लिए हमें पैसे की बहुत ज़रूरत होती है। इसके लिए प्रॉपर प्लानिंग से चलना हमें हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। काफ़ी लोग हैं जो इन्वेस्टमेंट के बारे में सिर्फ सोचते हैं, इन्वेस्टमेंट करते नहीं हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट हमारे लिए कितना ज़रूरी है वो हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, हम दीपावली पर धनतेरस त्यौहार, जो भी त्यौहार आते हैं, हम लोग कोशिश करते हैं थोड़ा सा सोना चांदी खरीदते हैं, कुछ लोग कुछ आइटम्स भी खरीदते हैं, कुछ लोग कुछ बर्तन भी खरीदते हैं, कॉइन्स भी खरीदे जाते हैं, काफ़ी चीज़ें हम लोग खरीदते हैं। ये हम लोगों ने सोच लिया है कि यार ये त्यौहार है तो हमें कुछ ना कुछ खरीदना है, लेकिन हम लोग ये क्यों नहीं सोचते हैं कि हम थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट भी करें। यार ये दीपावली आ रही है, इस दीपावली जो मेरा इन्वेस्टमेंट चल रहा है उसको मैं दस परसेंट से बढ़ाने वाला हूँ। हम लोग ये प्लानिंग क्यों नहीं करते, हम लोग यहाँ क्यों पिछड़ जाते हैं? और देखिए, इन्वेस्टमेंट करना कितना ज़रूरी है वो मैं थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ दिखाऊंगा, sip कैलकुलेटर से भी समझाऊंगा, काफ़ी कोशिश करूंगा कि ये चीज़ आपको क्लियर हो सके कि हाँ इन्वेस्टमेंट हमारे लिए कितना ज़रूरी है। देखिए, गोल्ड में निवेश करते हैं लोग, सिल्वर में निवेश करते हैं, काफ़ी जगह निवेश करते हैं, सब कुछ ठीक है, करना चाहिए। मैं यहाँ बात करूँगा sip के थ्रू निवेश करने की। देखिए, अगर आप डायरेक्टली stock market में निवेश करेंगे वो आपके लिए ज़्यादा रिस्की हो जाता है, लेकिन mutual fund इतना अच्छा ऑप्शन है, अगर आप sip के थ्रू बहुत ज़्यादा निवेश नहीं, अगर पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये से भी शुरुआत करते हैं तो लॉन्ग टर्म में ये आपको बहुत अच्छा बेनिफिट दे सकती है। कंपाउंडिंग का बेनिफिट आपको यहाँ मिलता है। जब एक बार कुछ टाइम हो जाता है आपको पैसा निवेश करते हुए तो बहुत तेज़ी से आपका पैसा ग्रो होता है। तब आपको sip का पता चलेगा कि यार बहुत जल्दी जल्दी पैसा ग्रो हो रहा है, मुझे थोड़ा और पहले निवेश स्टार्ट कर देना चाहिए था। ये काफ़ी लोगों को ये रियलाइज़ हुआ है कि हाँ हमें निवेश करने में हम लोग थोड़ा सा लेट हो गए। तो आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, अब लेट हो गए हैं तो लेट हो गए हैं, लेकिन अब और ज़्यादा लेट तो हमें नहीं होना है। अभी से सोचकर चलिए कि हाँ इस Diwali से मुझे अपना निवेश स्टार्ट कर देना है। देखिए, कुछ पास्ट रिटर्न्स भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जिनको देखकर आपको लगेगा कि हाँ यार रिटर्न्स बहुत अच्छे हैं, हमें निवेश स्टार्ट कर देना चाहिए था। ठीक है, थोड़ा सा हम लोग यहाँ डिस्कशन करेंगे। देखिए, थोड़ा सा बेसिक पर भी मैं बात करूंगा क्योंकि कुछ लोग काफ़ी कंफ्यूज भी रहते हैं कि यार ये आखिर mutual fund में जो निवेश हम कर रहे हैं कितना पैसा हमारा रिस्क में जा सकता है, क्या कुछ हो सकता है। देखिए, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कि mutual fund आखिर काम कैसे करता है। देखिए, mutual fund mutual fund. अब देखिए ये क्या करता है ना, हमारे पैसे को निवेश करता है stock market में, लेकिन ये stock market से डिफरेंस इसमें ये मिलेगा कि यहाँ आपको ऑप्शंस मिलेंगे कि आप कितना रिस्क लेना चाहते हैं। आप large cap, mid cap, small cap, flexi cap इसमें निवेश कर सकते हैं। रिस्क आपका डाइवर्सिफाई होता है। थोड़ा सा बेसिक आपको बताऊंगा, काफ़ी हद तक ये चीज़ आपके काम आएगी। देखिए यहाँ क्या होगा, अगर मैं बात करूं लार्ज कैप की, लार्ज कैप, अब लार्ज कैप क्या है, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं। बड़ी कंपनी से मतलब है कि बीस हज़ार करोड़ से बड़े साइज की जो कंपनी है, रैंकिंग वाइज देखेंगे टॉप हंड्रेड जो कंपनियां होंगी वो हमारी लार्ज कैप में आएंगी, ठीक है। उसके बाद आएगा मिड कैप। मिड कैप में क्या होगा, वो कंपनी आएंगी जिनकी रैंकिंग 101 से स्टार्ट हो जाएंगी और 250 रैंक तक ये कंपनियां जाएंगी। ये हो जाएगा मिड कैप। इसके बाद आता है small cap. ये थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की है क्योंकि छोटी कंपनियों में निवेश यहाँ किया जाता है। 251 रैंक से आगे जो कंपनियां होंगी वो हमारी आ जाएंगी small cap में। सब कुछ खेल इन्हीं चीज़ों का है। अगर ये चीज़ें आपने समझ ली तो आप mutual fund में निवेश करने से कभी घबराएंगे नहीं। देखिए मान लीजिए आपने किसी लार्ज कैप फंड में निवेश किया तो आपका मिनिमम 80% निवेश इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में हो जाएगा। और आप पर्टिकुलर किसी एक स्टॉक में पैसा निवेश नहीं कर रहे हैं, आप 100 कंपनियों में निवेश कर रहे हैं। 100 कंपनियों की एक इंडेक्स है एक फंड मैनेजर के पास, वो उसमें से चूज करेंगे और आपके पैसे को निवेश करेंगे। देखिए कितना अच्छा ऑप्शन है। अगर आप डायरेक्टली stock market में निवेश करेंगे तो आप कितने स्टॉक्स में निवेश कर पाएंगे, 2, 4, 10, 20 कितने, लेकिन यहाँ तो आपका पैसा 100 से भी ज़्यादा स्टॉक्स में डाइवर्सिफाई होता है। इस चीज़ को समझना ज़रूरी है, तभी आप mutual fund के रिस्क को समझ पाएंगे। देखिए अगर आप ये चीज़ समझ लेते हैं कि हाँ लार्ज कैप में टॉप 100 कंपनी है, मिड कैप में 101 से 250 रैंक तक की कंपनी है, small cap में दो सौ इक्यावन से फिर आगे वाली कंपनी है। इस तरह से आप इसके रिस्क को अगर समझ पाएंगे तो आप एक अच्छा निवेश यहाँ mutual fund में ज़रूर करेंगे। अब देखिए mutual fund में निवेश करने के बेनिफिट क्या है। मान लीजिए आपने यहाँ सोचा कि ठीक है मैं mutual fund में निवेश करता हूँ, मैं sip के थ्रू निवेश करता हूँ। sip बहुत अच्छा ऑप्शन है क्योंकि यहाँ कम पैसों से शुरुआत की जा सकती है। मान लीजिए आपने sip से शुरुआत करी कि मैं ठीक है एक हज़ार रुपये महीना की sip शुरू करूंगा। आपने इस Diwali से एक हज़ार रुपये की एक sip स्टार्ट करी। हम मान लेते हैं ना हम small cap में जा रहे हैं ना हम लार्ज कैप में जा रहे हैं, हम लोग मिड कैप में जा रहे हैं। आपको एक चीज़ अपने लिए और यहाँ पर क्लियर करनी है, आपको हर Diwali पर अपने Investment को 10% से ज़रूर बढ़ा देना है। बिल्कुल हमारे देखिए खर्चे भी बढ़ रहे हैं लेकिन हमारी सैलरी भी बढ़ रही है, हमारा Investment भी ज़रूर बढ़ना चाहिए। केवल 10% से अगर हम अपने Investment को बढ़ा पाएंगे तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। और एक चीज़ और भी आप इसमें एक रूल भी चाहें तो फॉलो कर सकते हैं, वैसे ज़रूरी नहीं है कि सभी के लिए वो रूल काम करेगा।
यहाँ बात आती है कि हमें small cap में कितना निवेश करना चाहिए, कितना रिस्क हमें लेना चाहिए। इसके लिए जो आपकी एज है उसको आप 100 में से माइनस कर सकते हैं। मान लीजिए आपकी एज अभी 30 की है तो आप 100 में से 30 माइनस करेंगे 70 आएगा, यानी कि 70 परसेंट पैसा आप रिस्क में निवेश कर सकते हैं। कि कौन से रिस्क में? small cap में और मिड कैप में। इतना रिस्क आप ले सकते हैं क्योंकि आपके पास ड्यूरेशन बहुत लंबी है, आपके पास 20 साल 25 साल हैं sip को चलाने के लिए, तो इन फंड्स में निवेश आप कर सकते हैं। आपकी एज 50 के आसपास है तो आप 100 में से 50 माइनस करेंगे तो आपके पास 50 बचेगा, यानी कि जो आपका निवेश होगा उसका जो 50 परसेंट होगा वही आप सिर्फ मिड कैप और small cap में निवेश करें, बाकी आप कोशिश करें उसको लार्ज कैप में निवेश करने की, बड़ी कंपनियों में निवेश करने की। इस तरह से कुछ आप रूल्स अपने हिसाब से भी बना सकते हैं कि आपको कितना रिस्क लेना चाहिए और आप निवेश कर सकते हैं। फिलहाल हम एक सिंपल एक हज़ार रुपये की sip की बात करेंगे। पहले मैं आपको यहाँ कुछ रिटर्न्स भी दिखा देता हूँ कि रिटर्न्स हमें mutual fund से मिड कैप कैटेगरी में कैसे देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि देखिए चीज़ों को देखेंगे समझेंगे तभी क्लियर होगी, तभी हम निवेश कर पाएंगे। चलिए यहाँ मैं आपको कुछ mutual funds दिखाना चाहूँगा। इक्विटी फंड्स देखिए आप किसी भी वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं, काफ़ी सारी वेबसाइट्स हैं जो हमें बहुत सटीक जानकारी देती हैं। देखिए यहाँ मिड कैप पर मैं आ जाता हूँ। मिड कैप की अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ, एवरेज रिटर्न्स 22% से ज़्यादा का हमें देखने को मिला है पास्ट में, यानी कि जो हमने निवेश किया है 22% से हमें compounding mid cap stocks funds में देखने को मिली है। ठीक है, अगर हम यहाँ sip कैलकुलेटर पर बात करें, देखिए बिल्कुल सिंपल आप चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। एक हज़ार रुपये की मैंने sip यहाँ स्टार्ट करी, एक हज़ार रुपये की sip, एक्सपेक्टेड रिटर्न्स 22% हमें मिला है। हम यहाँ उम्मीद कर सकते हैं कि शायद हमें 20 मिल जाए, हो सकता है कि 18 मिल जाए, हो सकता है कि 17 मिल जाए, ये फिक्स नहीं होता, ये 22 से ज़्यादा भी मिल सकता है और आपको कम भी मिल सकता है। हम यहाँ लॉन्ग टर्म निवेश की बात कर रहे हैं। अब देखिए ये केवल एग्जाम्पल के लिए हम लोग थोड़ा सा घटाकर इसको चलेंगे, 17 रखा था और घटा लेते हैं, 16 पर कैलकुलेशन कर लेते हैं। फिलहाल में 22% से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं, मैंने यहाँ 6% घटा दिए हैं कि कम से कम इतना हमें मिल जाए। 16% है एग्जाम्पल के लिए। ग्रोथ 10% से हम इसको हर साल अपने निवेश को बढ़ाते हैं। 20 साल तक अगर हम इस sip को कंटिन्यू करते हैं तो आप देखिए कितनी वैल्यू आप बना सकते हैं। देखिए निवेश आपका कितना होगा, छः लाख सतासी हज़ार रुपये, और आपको फाइनल वैल्यू क्या बन रही है, अट्ठाईस लाख तिरासी हज़ार रुपये। वहीं अगर आप ड्यूरेशन ध्यान से समझिएगा, आप कंपाउंडिंग का बेनिफिट क्या है, आप ड्यूरेशन 20 से बढ़ाकर अगर इसको 25 कर देते हैं, जी हाँ, सिर्फ एक हज़ार रुपये की sip की बात मैं कर रहा हूँ, बड़ी sip की बात नहीं है, आप देखिए 25 साल में वैल्यू कितनी जा रही है, अड़सठ लाख रुपए। अगर आपके पास ड्यूरेशन और अच्छी है, आप क्या कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा आप और बढ़ा सकते हैं। आप इसको 30 साल कर सकते हैं। जब आप 30 साल इस sip को कंटिन्यू करेंगे तो एक करोड़ पचपन लाख रुपए सिर्फ एक हज़ार रुपये की sip से भी आप बना सकते हैं। ये बेनिफिट होते हैं mutual fund में निवेश करने के। हम लोग केवल सोचते रहते हैं निवेश करेंगे और समय निकल जाता है। बहुत बड़ा रिस्क भी नहीं है, सिर्फ आप एक हज़ार रुपये की sip से स्टार्ट करके देखिए, आपको अच्छा लगेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आप सोच रहे हैं कि मैंने sip स्टार्ट करी और अगली Diwali तक ही मेरे को बहुत ज़्यादा रिटर्न्स मिल जाए, तो ऐसी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है कि आपको एक ही साल में बहुत अच्छे रिटर्न्स मिल जाएंगे। आपको यहाँ थोड़ा सा ठहराव देना होगा, आपको थोड़ा सा धैर्य यहाँ रखना होगा। पाँच साल, छः साल, आठ साल sip को चलाएंगे, जब आपको रिटर्न्स दिखाई देंगे आप खुद ही उस sip को बंद नहीं करेंगे। आपको लगेगा ठीक है अभी और चलाओ और अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। क्योंकि देखिए मार्केट का जो उतार चढ़ाव होता है ना, उसका एक एवरेज आपको यहाँ मिलता है, तो रिटर्न्स आपको यहाँ काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। सबसे अच्छी बात है कि बहुत कम पैसों से आप शुरुआत कर रहे हैं। मान लीजिए इस Diwali से आपने सोचा कि ठीक है मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, अगर आप sip के थ्रू इन्वेस्टमेंट नहीं करते तो फिर आपके पास ऑप्शंस मार्केट में जो अवेलेबल हैं उसके लिए पैसा आपको ज़्यादा चाहिए। यहाँ सिर्फ एक हज़ार रुपये से निवेश स्टार्ट कीजिए और काफ़ी सारे सेक्टर्स पे आप फोकस कर सकते हैं। आप फाइनेंस के सेक्टर में यहाँ पर मान लीजिए आपने एक हज़ार की sip की, जिस sip में आप निवेश करेंगे, जिस mutual fund में निवेश करेंगे, वो फाइनेंस के सेक्टर में भी पैसे को डाल देगा, वो ऑटोमोबाइल के सेक्टर में भी डाल देगा, वो हो सकता है फार्मा में भी डाल दे, काफ़ी सारे सेक्टर्स पर वो फोकस कर सकता है। इस तरह से आप कम पैसों से ज़्यादा सेक्टर्स में निवेश कर सकते हैं और अच्छे रिटर्न्स आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अपने आप से एक वादा आप ज़रूर कीजिए कि इस Diwali मैं भी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करूंगा, साथ ही साथ हर Diwali पर अपने इन्वेस्टमेंट को मैं थोड़ा-थोड़ा सा ज़रूर बढ़ाऊंगा। इस तरह से आप अगर प्लानिंग करके चलेंगे तो वाकई आप फ्यूचर में अपने लिए एक अच्छा पैसा जोड़ पाएंगे। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि इस Diwali हमें कैसे निवेश की शुरुआत करनी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा और काफ़ी हद तक आपके डाउट क्लियर हुए होंगे। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर आप ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।